इचले साल जब करन जोहर ने पिता बनने की बात को मीडिया में साफ किया था तो कई लोग चौक गए थे बगा दें कि करन सरुगेसी के जरिये दो जुड़वा वच्चो यश और रुही जोहर के पिता बने थे और अब साथ फर्विटी को यश और रुही एक साल की हो जाएंगे और करन अपने चुड़वा बच्चों को अपने पहले चलम दिन को खास बनाने में कोई भी कसर नहीं छोड़ना चाते हैं एक खबर के मुताबिक करन रुही जश के पहले चलम दिन को यादगर बनाने के लिए खुब तयारी कर रहे हैं खबर के मुताबिक करन एक शांदार पार्टी का आयूजन करने वाले हैं लेकिन दिल्चस्ट बात ये होगी करन की बागी पार्टी इस की तरह इस पार्टी में फिल्मी दुनिया की मशूर हस्तियां शिर्कत नहीं करेंगी हम जानते हैं कि आप ही सुनकर चौक जाएंगे लेकिन आपको बता दें कि भले ही फिल्मी सितारे इस पार्टी का हिस्सा ना बने लेकिन फिल्मी सितारों के बच्चे इस पार्टी में चार चांद लगाएंगे करन ने जानकरी देते हुए कहा कि घर पर एक छोटी पार्टी का आयूजन किया जाएगा जिसमें रुही यश की उम्र के ही बच्चे होंगे मैं इस साल इस पार्टी को काफी सधारन रखना चाहता हूँ अगर आप ये जानने के लिए बेताब होए जा रहे हैं क्या कि रियश और रुही के जरम दिन पार्टी में कौन को नाएंगे तो आपको बता दे कि इस पार्टी में आने वाले नन्य मुने मेहमानों की लिस्ट का भी खुलासा हो चुका है बता दे कि सैफ अलिखानों करीना कफूर खान के लाटले बेटे तैमोर अलिखान समेथ इस पार्टी का नियोता शाहित का पूरो मीरा राजबूर की बेटी मीशा का पूर को भी मिला है और आपको बता दें ऐसा पहली बार होगा जब इन दोनों के बच्चे एक साथ सामने आएंगे के इस डिस्क को देकर अंदाजा लगाया जा सकता है कि रुई यश अपने चलम दिन की पार्टी में इन सभी दोस्तों के साथ खूब मस्ती करने बाले हैं इसी तरह के और खबरे जानने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल टॉप नीज जस्ट फू यू टॉप नीज से अमित की रिपोर्ट